Channel Students Weak Point. Today we are going to discuss about class 6 science chapter 1 sources of food. So first we will discuss the meaning. What is the meaning of sources of food? <clears throat> Food का मतलब होता है खाना जो आप खाते हो तीन टाइम दिन के, और सोर्सेज मतलब कि वो खाना हमें कहाँ से मिलता है, वो होते हैं सोर्सेज Of Food, यानी कि हमें खाना कहाँ से मिलता है वो आज हम पढ़ेंगे इस चैप्टर 1 में। सो फर्स्ट हमारा टॉपिक है इसका फूड एंड न्यूट्रिएंट्स, खाना और उसके उसमें जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। <clears throat> What will happen to a car if it runs out of petrol? Its engine will stop. Petrol is the fuel that burns in a car engine and supplies it with uh, energy. Similarly, your body also needs fuel to keep it working. The fuel you use is called food. इसमें क्या बोला गया है, अगर कार में पेट्रोल नहीं होगा, यानी कि अगर कार में पेट्रोल ख़त्म हो जाएगा तो क्या होगा, उसका इंजन स्टॉप हो जाएगा। तो पेट्रोल क्या है, पेट्रोल एक ऐसा फ्यूल है जो कि कार इंजन को बर्न करता है, उसको एनर्जी देता है और क्या है, कार उससे चलती है। सेम ऐसे ही हमारी बॉडी को भी एक फ्यूल की नीड होती है ताकि वो काम करती रहे हमारे रेगुलर बेसिस पर। और हमारी बॉडी कौन सा फ्यूल यूज़ करती है, फूड यूज़ करती है। To keep a car engine running properly, it should be supplied with the right amounts of fuel and oxygen. Without a proper balance of these two substances, the engine will not run smoothly and may even stop. अगर क्या होगा, अगर कार इंजन को हमें प्रॉपरली रन करना है तो उसके लिए उसको राइट अमाउंट का क्या देना पड़ेगा, फ्यूल और ऑक्सीजन, तभी जाकर ही हमारी कार एक अच्छे से स्मूथली चल पाएगी। और अगर हम इसको ये चीज़ें नहीं देते हैं तो उसका क्या होगा, उसका जो इंजन है वो नहीं रन होगा और वो स्मूथली नहीं चलेगी और उसका हो भी सकता है कि इंजन उसका स्टॉप हो जाए। तो in the same way, to keep your body working properly, it must be supplied with the right amounts of the right chemicals in food. The chemical substances in the food that your body needs are called nutrients. Same ऐसे ही जैसे कार को रन करने के लिए किसकी ज़रूरत होती है, पेट्रोल की, सेम ऐसे ही हम हमें ताकि हमारी बॉडी प्रॉपरली वर्क कर सके उसके लिए हमें राइट अमाउंट के केमिकल्स की नीड होती है जो कि हमारे किसमें प्रेजेंट होते हैं, फूड में प्रेजेंट होते हैं। अब यहाँ पर केमिकल किसको बोला गया है, न्यूट्रिएंट्स को बोला गया है। <clears throat> आपके दिमाग में ये चीज़ कभी ना कभी तो आई होगी कि फूड में ऐसा क्या होता है जो हमें एनर्जी देता है। तो फूड में एक न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो हमें एनर्जी देते हैं और न्यूट्रिएंट्स को क्या बोला गया है, chemical substances. So chemical substances present in food that your body needs are called nutrients. Nutrients, food में न्यूट्रिएंट्स नहीं होंगे तो हमारी, अ, जो बॉडी है वो प्रॉपरली वर्क नहीं करेगी। Food is very necessary and because it contains many nutrients that are very and very necessary for our body.
Next is functions of food. Food के फंक्शंस क्या क्या है, फूड हमारी हेल्प किस, अ, मतलब किस तरह से हेल्प करता है। Food has three main functions. उसके थ्री मेन फंक्शंस है। It provides energy for various activities of the body. आपको जायज़ सी बात है, फूड खाते हो उससे आपको क्या आएगी, एनर्जी आएगी जिससे आप काम कर पाओगे। So first point. Second point, it helps the body to grow and replace worn out cells. क्या करता है फूड हमारी बॉडी को ग्रो करता है। एक छोटे से बेबी से एक एडल्ट में कैसे कन्वर्ट होता है, क्यों? क्योंकि फूड वो लेता है जिससे उसे एनर्जी मिलती है, अ, उससे क्या होता है, प्रोटीन्स मिलता है फूड से, वो भी एक न्यूट्रिएंट्स है जो कि हम आगे डिस्कस करेंगे। इसलिए उसकी बॉडी ग्रो होती रहती है और जो भी हमें चोटें लगती हैं वो ठीक हो जाती है। चोटें लगने पर जो हमारे सेल्स हो जाते हैं वो डैमेज या फिर वीक हो जाते हैं आप कह लो, और उसको रिप्लेस करने के लिए हमारी किसकी ज़रूरत होती है, फूड में जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनकी ज़रूरत होती है। So it protects the body from various diseases and keeps it fit and healthy. अब क्या है, ये, ये आपको डिसीजेज से, ब-, ब-, बीमारियों से बचाता है। बहुत सी बीमारियां होती हैं और उन सबसे आपको कौन बचाता है, फूड, अ, फूड जो आप खाते हो उससे एनर्जी मिलती है, ठीक है, और आपको क्या लगता है वो फिट और हेल्दी रखता है। तो these three points are the functions of food which are very important and you have to learn this properly. Next is variety of food in India. India is a vast country with different types of soil and climate which determine the crops, vegetables and fruits that grow best in a place. People in different regions of India cook differently. India क्या है, एक बहुत बड़ी कंट्री है जिसमें डिफरेंट टाइप्स के सॉइल और क्लाइमेट होते हैं जो कि क्या हेल्प करते हैं, क्रॉप्स को ग्रो करने में, वेजिटेबल्स और फ्रूट्स को ग्रो करने में हेल्प करते हैं। डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस में डिफरेंट डिफरेंट, अ, जो हमारी क्रॉप्स है वो ग्रोन होती है और वो बहुत अच्छे से ग्रोन होती है। और जो अलग-अलग रीजन्स है हमारी कंट्री में अलग है, कोई कहाँ है, कोई कहाँ है, कोई नॉर्थ में है, साउथ में है, ईस्ट में है, ठीक है, बहुत सारी जगह में पीपल हर जगह रहते हैं इंडिया के। अब वहाँ पर हर जगह में जो पीपल के कुक करने का तरीका है वो अलग होता है। These factors mean that the food culture in various regions of the country is different. इसका इसके मतलब क्या बोला हुआ है कि डिफरेंट टाइप्स की जो पीपल है वो फूड को कुक करते हैं और different different culture, different different type of food हमारी कंट्री के रीजन्स में फॉलो होती हैं। ओके, नेक्स्ट है आता है हमारा इंग्रेडिएंट्स Of Food. पहले हम ये देख लेते हैं। Name two of the classmate from, uh, set. No काम करनी है, आप यहीं देखो। Ingredients Of Food. A basic food dish such as boiled rice is made by boiling rice in water. This food has only two ingredients, rice and water.
इसमें क्या बोला हुआ है? जो बेसिक हमारी फ़ूड डिश है, जो कि हमारे कंट्री के हर जगह पर बनती है, वो क्या है हमारा? बॉइल्ड राइस और वो कैसे बनते हैं? पहले हम राइस को क्या करते हैं? बॉयल करते हैं पानी में, तब जाकर हमारे क्या बनते हैं? राइस बनते हैं। तो इस फ़ूड में हमें सिर्फ़ टू इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है, जो कि हमारे राइस एंड वाटर अगर हमें चावल बनाने हैं तो उसके लिए हमें दो इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ती है राइस एंड वाटर इंग्रेडिएंट्स क्या होते हैं जो कि फ़ूड को बनाने में हेल्प करते हैं, जैसे कि जो भी मसाले आप खाते हो सॉल्ट रेड चिल्ली पाउडर ठीक है पेपर हो गया, ये सारे क्या है फ़ूड को बनाने में हेल्प करते हैं। Rice flour water these all are the ingredients of food जिससे आप फ़ूड को खाने को पका सकते हो। तो चावल को बनाने के लिए सिर्फ़ दो चीज़ों की नीड है rice and water chicken biryani however is made up of rice water chicken salt several spices and vegetable oil अब यहाँ पर चिकन बिरयानी किसकी बनती है? राइस की बनती है वाटर की बनती है चिकन की बनती है सॉल्ट और several spices and vegetable oil की ऑयल से क्या बनती है? हमारी चिकन बिरयानी बनती है। तो ये सारे जो भी हमने पढ़े, ये सारे जो भी हमने पढ़े, ये क्या है इसके? चिकन बिरयानी के इंग्रेडिएंट्स है कि किससे चिकन बिरयानी बनी? इंग्रेडिएंट से बनी। ठीक है? It has several ingredients इसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स हैं। Where do we get these ingredients from और अब हमें ये इंग्रेडिएंट्स कहाँ से मिलते हैं? Where do we get these ingredients from? We get them mainly from plants and animals. However, water and salt are two ingredients obtained from the earth. अब ये जो हमने पढ़े rice water chicken salt several spices and vegetable oil ये हमें सब कहाँ से मिलते हैं? प्लांट से और एनिमल से मिलते हैं। ठीक है स्पाइसेस हो गई वेजिटेबल ऑयल हो गया ओके एंड बहुत सारे स्पाइसेस हैं जो हमें प्लांट से मिलते हैं। एनिमल में जो मेन हमें मिलते हैं वो क्या मिलता है? मिल्क मिलता है जिससे हम चीज़ पनीर ये सब बना सकते हैं। तो जो मेन सोर्सेज है जिससे हमें इंग्रेडिएंट्स मिलते हैं वो है प्लांट और एनिमल्स। फ़ूड को बनाने के लिए हमें इंग्रेडिएंट की ज़रूरत है और इंग्रेडिएंट कहाँ से आते हैं? प्लांट्स और एनिमल्स से। तो जो ये सारे क्या है आपके इंग्रेडिएंट्स है, लेकिन प्लांट और एनिमल क्या है आपके? सोर्सेज हैं। However water and salt are the two ingredients obtained from the earth. अब जो वाटर और सॉल्ट है, ये भी आपके खाने बनाने में काम आते हैं, यानी कि ये भी इंग्रेडिएंट्स है, पर ये दो इंग्रेडिएंट ऐसे हैं जो कि हमें अर्थ से ऑब्टेन होते हैं, यानी कि इन्हें बनाने में कोई प्लांट और एनिमल की ज़रूरत नहीं होती है, ये ऑलरेडी हमारे अर्थ पर एग्जिस्ट करते हैं। Next is sources of food की सोर्सेज फ़ूड के सोर्सेज कहाँ कहाँ से हैं? प्लांट और एनिमल है, अब हम इसको थोड़ा सा डीप जाएँगे। We get food from plants and animals. You know that green plants prepare their own food from non-living things, carbon dioxide, water and sunlight found in the environment. Green plants are known as producers. <coughs> क्या होता है? हम कहाँ से फ़ूड लेते हैं? अपने प्लांट्स और एनिमल्स से, और ये दोनों क्या है? हमारे सोर्सेज हैं। You know that green plants prepare their own food from non living things. आपको ये चीज़ पता है कि जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं वो किससे अपना खाना बनाते हैं? नॉन लिविंग थिंग्स से।
नॉन लिविंग थिंग्स क्या हो गई आपकी? वाटर, सनलाइट, कार्बन डाइऑक्साइड। ये इन तीन चीज़ों से जो प्लांट्स है वो खा, खाना बनाते हैं। कौन कौन सी तीन चीज़ें? Carbon dioxide, water and sunlight. That is found in the environment. Environment से ही मिलती है। सन आप धूप होती है, सनलाइट वो इन्वायरमेंट से मिलती है। कार्बन डाइऑक्साइड हमारी ऑलरेडी प्रेजेंट है, ठीक है, और वाटर भी हमारी अर्थ पर एग्जिस्ट करता है। तो ये सारी कैसी नेचर में पाई जाती हैं ये तीनों चीज़ें, और ये कैसी नॉन लिविंग थिंग्स। अब प्लांट्स अपने फूड बनाने के लिए नेचर की नॉन लिविंग थिंग्स को यूज़ करते हैं, इसीलिए अब क्या है, ग्रीन प्लांट्स अपना खाना खुद बनाते हैं। एनिमल्स क्या करते हैं, अपना फूड ग्रीन प्लांट से ऑब्टेन करते हैं। We are also included in animals, actually we are mammals. Okay, तो ग्रीन प्लांट्स ही है, मतलब ग्रीन प्लांट्स ऐसे हैं जो कि अपना फूड खुद बना सकते हैं और उन्हें क्या बोलते हैं, प्रोड्यूसर्स। क्यों बोलते हैं प्रोड्यूसर्स? क्योंकि ये अपना फूड खुद बना सकते हैं। They prepare more food than they need. और ये ऐसा नहीं है कि इन्हें जितना फूड है वो उतना ही बनाएंगे, उससे एक्स्ट्रा फूड ये बना कर चलते कि अगर, अगर, अगर कोई फ्लड या ड्रॉट आ जाता है ना, तो उस टाइम के स्टार्टिंग फ्लड या फिर ड्रॉट के स्टार्टिंग पीरियड में, अ, जो प्लांट्स होते हैं वो अपना कौन सा फूड यूज़ करते हैं जो उन्होंने एक्स्ट्रा प्रिपेयर कर रखा है। The extra food is stored in different parts of the plant as shown on page number 7. अब ये जो एक्स्ट्रा फूड इन्हों, इन्होंने बनाया होता है वो कहाँ ही स्टोर करते हैं, डिफरेंट पार्ट्स में स्टोर करते हैं। मैं आपको अभी शो करती हूँ। तो, अ, ये अपना फूड कहाँ स्टोर करते हैं, फ्रूट्स में, लीव्स में, स्टेम में, रूट्स में, सीड्स में और फ्लावर्स में, अ, ये अपना एक्स्ट्रा फूड स्टोर करते हैं। <clears throat> अब आप ये सोचोगे ये तो हम ही खाते हैं, एक्चुअली हम, अ, उनका खुद का बनाया हुआ फूड नहीं लेते, उन वो जो एक्स्ट्रा फूड प्रिपेयर करते हैं हम वो वाला फूड खाते हैं। अब वो एक्स्ट्रा क्या प्रिपेयर करते हैं, यानी कि, यानी कि एक्स्ट्रा फूड वो कहाँ पर स्टोर करते हैं, फ्रूट्स में, लीव्स में, स्टेम्स में, रूट्स में, सीड्स और फ्लावर्स में वो अपना एक्स्ट्रा फूड स्टोर करते हैं जो कि हम खाते हैं। ठीक है, फ्रूट्स में बनाना, मैंगो, एप्पल, लीव्स में स्पिनच, कैबेज, कोरिएंडर, स्टेम में potato, sugar cane, ginger, roots में रेडिश, टर्निप, कैरेट, सीड्स में वीट, पी, राइस, फ्लावर्स में कॉलीफ्लावर, ब्रोकली। इन यानी कि इन सारी जगहों में आपका क्या है, फूड स्टोर होता है। अब हमने क्या है, प्लांट्स का तो पढ़ लिया कि प्लांट्स, अ, सोर्सेज हमें प्लांट्स से मिलते हैं और वो हमने पढ़ लिया। अब एनिमल्स भी सोर्सेज है। अब एनिमल से क्या मिलता है, milk. Example from cow, buffalo, goat and camel. Milk is use to prepare milk product such as cheese, butter, ghee, curd and ice cream. ये मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है कि मिल्क हमें कहाँ से मिलता है, काउ से, बफेलो से, गोट से और कैमल से हमें मिल्क मिलता है। और उसका क्या यूज़ है, मिल्क से तो वैसे ही हमें उससे क्या मिलती है, एनर्जी मिलती है, जो कि हमने फंक्शंस Of Food में रीड कर लिया है। मिल्क हम पियेंगे तो जो हमने फंक्शंस Of Food में पॉइंट डिस्कस किए हैं वो सारे, अ, जो भी बेनिफिट्स हैं वो हमें मिल्क से होते हैं। अब मिल्क हमें और भी मिल्क प्रोडक्ट्स में बनाने के लिए यूज़ होता है। मिल्क से और कौन-कौन से प्रोडक्ट्स यूज़ बना सकते हैं हम, चीज़, बटर, घी, Curd and ice cream ये सारे आपके मिल्क से ही बनते हैं। They are all are milk products. Eggs eggs from hen, duck and quail. अब नेक्स्ट हमने एग्जाम्पल क्या लिया? एग्स लिया। अब एग हमें कहाँ कहाँ से मिलते हैं? हैन से, डक से और क्वेल से। मीट, मीट हमें कहाँ से मिलता है? हैन से, डक से, गॉट, फिश और क्रैब से हमें क्या मिलता है? मीट मिलता है। Honey from honey bees, honey हमें कहाँ से मिलता है? हनी बीज से मिलता है। Honey bees collect nectar from flowers and take it to their hive. There they convert it into honey and store it as food. We get honey from the beehive. <coughs> Honey कहाँ से मिलता है हमें? हनी बीज से मिलता है। और हनी बीज क्या है? अब आप सोचोगे नेक्टर क्या होता है? Nectar is a juice of flower. What is nectar? Nectar is a juice of flower. Honey bees क्या करती है? नेक्टर फ्लावर से नेक्टर को कलेक्ट करती है और उनके कहाँ ले जाती है? उनके हाइव में ले जाती है। जो भी उनका घर होते हैं वहाँ वो ले जाती है और वहाँ पर वो क्या करती है? उस नेक्टर को किसमें कन्वर्ट करती है? वो हनी में कन्वर्ट करती है और किस वो स्टोर कर लेती है एज अ फूड। और वही हनी हम क्या लेते हैं? उनके बीहाइव में से लेते हैं। ठीक है, तो ये था हमारा कुछ एनिमल सोर्सेज। अब हम बढ़ते हैं हमारी एक्टिविटी टू। ठीक है, Make a list of food items brought for your lunch by your friends. Find out the ingredients used to make each of them. Also find out sources of these ingredients. ठीक है, यहाँ पर हमें दो एग्जांपल दे रखे हैं। बॉइल्ड राइस में हमें किस किस की चीज़ होती है? राइस <clears throat> राइस और वाटर की हमें बॉइल्ड राइस में नीड होती है, यानी कि बॉइल्ड राइस किससे बनते हैं? राइस और वाटर से बनते हैं। राइस कहाँ से मिलता है? प्लांट से। और वाटर कहाँ से मिलता है? अर्थ से। ये आपका क्वेश्चन आ भी सकता है, name any two ingredients that are obtained from earth. तो उसका आप आंसर क्या लिखोगे? Salt and water. Chicken biryani में rice, water, chicken, salt, spices, vegetable oil. Rices यानी कि प्लांट से हमें क्या क्या मिलता है? Rices, spices, vegetable oil. Animal से हमें चिकन मिलता है और अर्थ से हमें क्या मिलता है? सॉल्ट और वाटर। ठीक है, अब ये तो थी आपकी कलेक्टिंग इंफॉर्मेशन एक्टिविटी टू। अब आगे हम जो करेंगे वो हम मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आगे करवाऊंगी। थोड़ा सा ही रह गया है। आप इस वीडियो को प्लीज़ ज़रूर लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।